भगवद गीता कहती है, एक आवश्यक विषय वाणीपीडिया से कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र में भगवान कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिए गए भगवद गीता के निर्देश केवल अर्जुन के लिए नहीं है। कृष्ण ने धार्मिक सिद्धांतों की स्थापना के उद्देश्य से भगवद गीता कही। अर्जुन को अपने ही परिवार के सदस्यों, शिक्षकों और दोस्तों के साथ युद्ध करने के बारे में संदेह था। उसने भगवान से अपने सभी संदेहों को दूर करने के लिए प्रार्थना की। इसलिए कृष्ण ने भगवद गीता कही। भगवद गीता में भगवान ने कई प्रश्नों के उत्तर दिए और सामान्य रूप से मानवता के लिए निर्देश और सिद्धांत भी दिए। जो कोई भी भगवद गीता में कृष्ण द्वारा दिए गए निर्देशों का कड़ाई से अध्ययन और पालन करता है, वह न केवल आध्यात्मिक अभ्यास में उन्नति करता है, बल्कि भगवान के शब्दों का सीधे पालन करने से भी लाभ प्राप्त करता है। भगवद गीता का ज्ञाता अंततः सभी का ज्ञाता बन जाता है और सभी व्यावहारिक उद्देश्यों के लिए सर्वज्ञता प्राप्त करता है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स भगवद गीता से श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित दस उदाहरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उदाहरण दर्शन के अनुभवजन्य दृष्टिकोण से संक्रमित ऐसे सांसारिक लोगों के विकृत मस्तिष्क में श्री कृष्ण के बारे में सच्चाई आसानी से प्रवेश नहीं करती है। लेकिन एक समर्पित व्यक्ति ईमानदारी से वही समझता है जो वास्तव में भगवद गीता के पन्नों में कहा गया है और वे कल्पना या अनुभवजन्य दार्शनिक दृष्टिकोण का सहारा नहीं लेता है, जिसे आमतौर पर आध्यात्मिक व्याख्या कहा जाता है। केवल ऐसा समर्पित व्यक्ति ही कृष्ण के प्रति पूर्ण समर्पण के तर्क को स्वीकार कर सकता है और इस प्रकार काम के खतरनाक बंधन से बचने के लिए कर्म योग की प्रक्रिया को अपना सकता है। ईश्वर का संदेश, अध्याय दो। आमतौर पर जो व्यक्ति भगवान कृष्ण के विज्ञान को नहीं जानता, वह मानता है कि यह भौतिक संसार जीवों के आनंद के लिए है और जीव पुरुष हैं भौतिक ऊर्जा के कारण नियंत्रक और भोक्ता। भगवद गीता के अनुसार यह नास्तिक निष्कर्ष गलत है। चर्चा अधीन श्लोक में कहा गया है कि कृष्ण भौतिक अभिव्यक्ति के मूल कारण है। भगवद गीता सात दशमलव चार, प्रकृति एक जड़ पदार्थ है जो तीन अलग अलग विधाओं की परस्पर क्रिया को प्रदर्शित करती है और शाश्वत समय और असीमित स्थान को भौतिक प्रकृति के अस्तित्व से परे माना जाता है। जीव की गतिविधियां विभिन्न प्रकार की योग्यताएं हैं जो जीव को भौतिक प्रकृति के भीतर और बाहर फंसा सकती हैं या मुक्त कर सकती हैं। इन सभी विषय वस्तुओं पर भगवद गीता में संक्षेप में चर्चा की गई है और बाद में आगे के ज्ञान के लिए विषय वस्तुओं को श्रीमद् भागवतम में विस्तृत किया गया है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक पाँच सत्ताईस। अर्जुन ने भगवद गीता में कहा कि मन को नियंत्रित करना तूफान को रोकने के समान अव्यवहारिक है। कभी-कभी मन की तुलना पागल हाथी से की जाती है। आध्यात्मिक गुरुवार के निर्देश का पालन किए बिना कोई भी मन और इंद्रियों को नियंत्रित नहीं कर सकता है।
दूसरे शब्दों में, यदि कोई योग रहस्यवाद का अभ्यास करता है और एक प्रामाणिक आध्यात्मिक गुरुवार को स्वीकार नहीं करता है, तो वे निश्चित रूप से असफल हो जाएगा। वह अपना बहुमूल्य समय यूं ही बर्बाद कर देगा। कृष्ण ग्रंथ अध्याय सतासी। आमतौर पर सामान्य व्यक्ति भौतिक संसार में केवल कड़ी मेहनत करने में लगे रहते हैं और उन्हें इस बात की कोई जानकारी नहीं होती है कि एक और राज्य या कोई अन्य आकाश है जिसे आध्यात्मिक आकाश के रूप में जाना जाता है, जहां जीवन शाश्वत, आनंदमय और ज्ञान से भरा है। जैसा कि भगवद गीता में कहा गया है, उस आध्यात्मिक आकाश में लौटने वाला व्यक्ति कभी भी मृत्यु और पीड़ा की इस भौतिक दुनिया में नहीं लौटता है। कृष्ण ग्रंथ अध्याय 28। जैसा कि भगवद गीता में कहा गया है, एक भौतिक रूप से दूषित व्यक्ति भौतिक चेतना द्वारा दूसरे भौतिक शरीर में स्थानांतरित हो जाता है। मृत्यु के समय वह भौतिक रूप से सोचता है और इसलिए उसे दूसरे भौतिक शरीर में स्थानांतरित कर दिया जाता है। इसी प्रकार जब कोई अपनी शुद्ध आध्यात्मिक पहचान में स्थित होता है और सर्वोच्च भगवान को प्रदान की गई आध्यात्मिक प्रेमपूर्ण सेवा के बारे में सोचता है, तो उसे कृष्ण की संगति में प्रवेश करने के लिए आध्यात्मिक साम्राज्य में स्थानांतरित कर दिया जाता है। दूसरे शब्दों में, अपनी आध्यात्मिक पहचान प्राप्त करके और कृष्ण के सहयोगियों के बारे में सोचकर कोई व्यक्ति आध्यात्मिक साम्राज्य में स्थानांतरित होने के योग्य बन सकता है। भगवान चैतन्य की शिक्षा अध्याय 31। आध्यात्मिक आकाश, जिसे कैवल्य के रूप में जाना जाता है, सभी तरफ बस आनंददायक प्रकाश है और यह भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व के संरक्षण में है। जैसा कि भगवद गीता चौदह दशमलव दो सात में कहा गया है, ब्राह्मणो ही प्रतिष्ठा हम, निर्विशेष ब्राह्मण तेज भगवान के शरीर पर रहता है। दूसरे शब्दों में, भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व की शारीरिक चमक ऐवल्य या अवैयक्तिक ब्रह्म है। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव दो सात अट्ठाईस से उनतीस। इस ब्रह्मांडीय अभिव्यक्ति के भीतर मनुष्य और अन्य जीव प्रकृति के तीन गुणों द्वारा नियंत्रित होते हैं। प्रकृति, रजोगुण और अज्ञान के मूल गुणों से नियंत्रित जीवों के लिए ईश्वर को समझने की कोई संभावना नहीं है। यहाँ तक कि इन श्लोकों में वर्णित कई देवताओं और महान ऋषियों की तरह सतोगुण वाले लोग भी भगवान की गतिविधियों को नहीं समझ सकते हैं। जैसा कि भगवद गीता में कहा गया है, जो भगवान की भक्ति में स्थित है वे सभी भौतिक गुणों से परे है। श्रीमद् भागवत छह दशमलव तीन चौदह से पंद्रह। जैसा कि भगवद गीता में कहा गया है, किसी का मन उसका शत्रु है और उसका मन उसका मित्र भी है। इसकी स्थिति जीव के विभिन्न व्यवहारों के अनुसार भिन्न भिन्न होती है। यदि हम अपने मन को भौतिक भोग के विचारों की ओर मोड़ते हैं तो हमारा मन शत्रु बन जाता है, और यदि हम अपने मन को कृष्ण के चरण कमलों पर केंद्रित करते हैं तो हमारा मन मित्र है।
श्रीमद् भागवत तीन दशमलव दो आठ नौ। भगवद गीता में कहा गया है कि जो व्यक्ति वास्तव में आध्यात्मिक जीवन में उन्नत हैं, उन्हें इस भौतिक संसार के दोहरे व्यवहार की परवाह नहीं है। लेकिन ध्रुव महाराज ने स्पष्ट रूप से स्वीकार किया कि वे भौतिक संकट और सुख की पीड़ा से परे नहीं हैं। उसे विश्वास था कि नारद द्वारा दिया गया उपदेश मूल्यवान है, फिर भी वे इसे स्वीकार नहीं कर सका। यहाँ प्रश्न यह उठाया गया है कि भौतिक इच्छाओं से पीड़ित व्यक्ति भगवान की पूजा करने के योग्य है या नहीं। इसका उत्तर यह है कि हर कोई उसकी पूजा करने के योग्य है। श्रीमद् भागवत चार दशमलव आठ पैंतीस।